नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं इंस्पोर्ट्स आपके साथ मैं हूँ अंक्यर प्रफ हूँ तो IPL का काउंटडाउन जो है दोस्तों वो शुरू होने वाला है आपेल में अब कुछे दिन रहे हैं नौ अप्रिल को पहला मैच खिला जाएगा जिसमें पांच बार की चैंपियन मुंबा इंडेस का सामना विराट कोली की रॉयल चैंजर बेंगलोर के खिलाफ होने वाला है लेकिन कुछ तीमें अभी परेशानी में हैं क्योंकि उनके कुछ खिलाडी जो है वो इंजर्ड हो गए है कुछ खिलाडी के पास जो है उनका वाइस कैप्टन नहीं है ऐसे में आज मैं बात करने जा रहा हूँ आपके साथ की ऐसी तीन टीमे है यानि कि दिल्ली चेन नहीं और राजिस्तान जिनको कुछ कड़े फैसले आईपल से पहले जरूर लेने होंगे क्योंकि अगर यह फैसले नहीं लिए तो कहीं नहीं उन्हें मुश्किल आ सकती है तो सबसे बहले बात करते हैं इस पुरे कारेकरम में आपके साथ की दिल्ली कैपिटल्स को कप्तान की जरूत है क्योंकि उनके कप्तान श्वेश आयर जो है वो चोटे लोग है वो इंग्ले में जो थे वो मुंबई इंडियन से हारग और खिताब नहीं जीत पाए दिल्ली कैपिटल्स अभी तक जितने भी सीजन आई पेल के हुए यानकि तेरा सीजन हुए है उसमें खिताब नहीं उन्हें जीता है लेकिन इस बार ही उमीद थी कि जब श्वेश में उनके टीम में लेकिन पछला सीजन ज्यादा मुचाले लेकिन एक नाम भी इसमें एसंगे सामने हैं क्सबसेट बार है उसके साल टिली कैपिटल्स में शामिल किया गया एगया सबसेटीज दूश्री और अगर हम देखे तो पिछले सीजन जो ता आइपल के लिए इतना शानदार नहीं था साथ वे आखरी पोधिशन पर जो थी राइस्तान रोयल के कप्तानी में रही थी लेकिन अगर इस बार ही वो पूरे आइपल खेलते हैं दिल्ली के तरफ से तो उनको कप्तान बनाया जा सकता है उनके experience का फायदा जो है वो दिल्ली capital को आस्तानी से लग सकता है तो ऐसे में कुछ तीन नाम जो है सामने यही है आरश्वन अजिंके रहने और स्टी स्मित जो है उनको कप्तान बनाया जा सकता है लेकिन यूवा कप्तान के अगर बात करें जो वी ट्रेंग चल रहा है कि यूवा कप्तान होना चाहिए उसमें रिशाफ पंद का नाम सबसे उपर आया है क्योंकि रिशाफ पंद की प्रफॉमेंस तेश्माच से टीट्वेंटी या वन डे में देखें तो काफी शांदार रही है और आईपल उनके लिए काफी अच्छा जाता है अलाकि लंबी पारी वो कभी को बार खेलते हैं लेकिन अगर चोटी पारी और एग्रेसिव पारी की बात करें तो वह तंद्रा गेंदों पर तीस से पैते से अचालेशन बनाने का माध्दा पूरा रखते हैं तो रिशाफ पंद को भी श्रे सहीर की जगर कप्तान बनाया जा सकता है ऐसे में दिल्ली कैपिटल्स के पास अभी कप्तान नहीं है और बहुत जल जो है वह फैसला हो जाएगा कप्तान कौन होगा क्योंकि लगातार मेटिंग हो रही है किसको कप्तानी स्वापे जाए तो दूसरी टीम है चन्ने सूबर किंग्स कि निए जाए टीम बार की विजे था पिसका अभी कप्तान कौन होगा इस पर बहुत जादा चरता है कि या जड़ेजा वाइस कैप्तन होंगे या फिर रहना क्योंकि एमेज दोनी कप्तान है और शुरेश रहना को 2018-19-19-19-19-19-20-19-19-19-19-20-19-19-20-19-20-20-19-19-21-19-19-19 कप्तान बनाया जाएगा या फिर आप सुरेश रहना को ही कप्तान बनाते हैं पिछले साल हमने देखा था सुरेश रहना जो थे वह वापस आ गए थे उनको कुछ नीजी कारण उसका नीजी कारण का उन्होंने हवाला दिया कि अब वह आई पेल नहीं खेलना चाहते वह यू सुरेश रहना जो थे वह वापस आ गए थे लेकिन अब सुरेश रहना यानिकी चेन अथाला चेने शुबर किंग्स के जुड़ चुके हैं और उनके पास ही अब वाइस कैप्तिन की जिम्मेदारी होने वाली है लेकिन रविंदर जड़ेजा का नाम भी इस लिस्ट में सबसे महेंगा राजस्तान रोयल ने फूरे आई पर लेतियाश में करीदा है श्यवंदूबे उनके साथ रहेंगे लेकिन जौफरा आर्चर जो राजिस्तान रोयल की मजबूत कड़ी थे, जो पूरे गेंदबाजी डेपार्टमेंट को संभालते थे वो इस साल आईपेल थो नहीं कहले वाले। क्योंकि उनके एल्बो में चोट आई है, उनका कहना है कि वो आने वाले वल्ड कप, P20 वल्ड कप और SHS सीरीज के लिए पूरा ध्यान लगाने बाले हैं, तो जौफरा आर्चर का खेलना भी जो है वो काफी मुश्किल है इस आईपेल में, तो उनकी जगह कौन होगा, उनका रेप्लेस्मेंट कौन होगा, ये राजिस्तान रोयल को आईपेल से पहले बहुत जल्द आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो नहीं आते, तो फिर इनकी गेंबादी जो काफी मजबूत तो है, लेकिन कहीं ना कहीं एक लाक करेगी, क्योंकि उनके पास शिवम प्लेस्मेंट के लिए बड़ा ही गिंदास चाहिए होगा, छोटे गिंदास उनका काम नहीं चलेगा, जो आपूरा अर्चर छेल रहे हैं और अभी तक 35 मुकाबले जो हैं, वो जो आपरा अर्चर खेल चुक है, और उनके नाम 46 सिकेट है, यानि कि जो आपरा आर्चर रज काप्तान त्यार करना होगा राजिस्तान रॉयल को जौकर आर्चा का रेप्लीस्मेंट त्यार करना होगा और दिल्ली कैपिटल्स को अपना कप्तान चुनना होगा मुगाबला पहला जो है 9 अपरिल को होने वाला है और 30 माई को आपके लगता कि दिल्ली कैपिटल्स का कौन होना चाहिए और चिननी सूपर किंग्स के उपक्तान के तौर किसको आगे आना चाहिए तमाम खबरों के लिए अपने स्कूर्स के सब्सक्राइब रहे हो जाने चे पहले इस तो वीडियो को लाइक करना ना बुलेगा तब तक र झाल